से लेकर के और आज लगभग चार बजे यात्रा खत्म हो रही है।
नमस्कार, आदाब, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल, मैं हूं आपके साथ Bushra Khanum फहद। अगर अभी तक भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, बेल आइकन पर हिट करें ताकि नया वीडियो आते ही आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो उत्तर प्रदेश में चुनाव है और ऐसे में सियासत अपने पूरे शबाब पर है। एक खबर जो कल पूरे गोदी चैनल से पूरी तरीके से नदारत रही वो थी अखिलेश यादव की यात्रा, जो कि गाजीपुर से शुरू होकर लखनऊ तक पहुंची और उसी पूर्वांचल एक्सप्रेसवे से होकर वो गुजरी जिस पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का इनॉग्रेशन एक दिन पहले ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया था। जिस एक्सप्रेस वे पर या, या सुल्तानपुर में जहां प्रधानमंत्री की रैली थी वहां पर भीड़ जुटाने के लिए 2000 बसों का इंतजाम किया गया था और जनता जो है वो दर दर मारी मारी घूम रही थी क्योंकि उन्हें बसेस नहीं मिल रही थी, क्योंकि वो प्रधानमंत्री के, अ, की रैली में भीड़ जुटाने के लिए लगी हुई थी। उसी पूर्वांचल एक्सप्रेसवे से आ, कल ये यात्रा जो है अखिलेश यादव की निकली है और आप ये देखें कि ये यात्रा जो गाजीपुर से शुरू हुई थी लखनऊ 8-9 बजे रात में पहुंचनी थी, लेकिन क्या आप यकीन करेंगे कि इतनी भीड़, इतनी पब्लिक उनको मिली, इतनी जनता का, जनता ने उनका स्वागत किया कि रात को 8 बजे की जगह सुबह 5 बजे वो लखनऊ पहुंचे हैं। यानी कि सारी रात, आ, सारे दिन से शुरू होकर बारह साढ़े बारह बजे शुरू हुई थी यात्रा। आ, आप ये देखें कि बारह साढ़े बारह बजे से सुबह 5 बजे तक वो लोगों का अभिवादन स्वीकार करते रहे। इतनी बड़ी तादाद में लोग उनको मिल रहे थे। पूर्वांचल की 102 सीटें जो हैं उस पर एक तरफ बीजेपी की नजर है, उसको ये लगता है कि पूर्वांचल एक्सप्रेसवे की सौगात देकर वहां पर वो बड़ा फायदा हासिल कर सकती है। तो वहीं समाजवादी पार्टी की कोशिश ये है कि वो ये बताए कि इस काम को 5 साल पहले ही समाजवादी पार्टी ने कर दिया था। और कल अखिलेश यादव ने ये कहा भी, उन्होंने कहा कि बीजेपी जो है समाजवादी पार्टी से 5 साल पीछे है क्योंकि इसी पूर्वांचल एक्सप्रेस वे की नींव जो है हमने 5 साल पहले रख दी थी और हमारे किए गए काम का उद्घाटन जो है वो बीजेपी कर रही है। तो इस तरह से ये तू तू मैं मैं और ये सियासत जो है वो दोनों पार्टियों के बीच में देखने के लिए मिली। लेकिन आप ये देखें कि पूरी खबर जो है वो गोदी चैनल से पूरी तरह से नदारत रही। अगर इससे आधी भी संख्या में लोग, अ, बीजेपी की किसी रैली में, योगी आदित्यनाथ की रैली में, प्रधानमंत्री की रैली में होते तो आप सोचिए कि सारा दिन क्या गोदी चैनल्स पर आपको देखने के लिए मिलता और किस तरह से तमाम गोदी पत्रकार जो हैं वो कैसे इस रैली में आपको कदम कदम पर देखने के लिए मिलते। ठीक उसी तरीके से जैसे पूर्वांचल एक्सप्रेस, एक्सप्रेसवे का इनॉग्रेशन या सुल्तानपुर की रैली के दौरान तमाम बड़े-बड़े एंकर्स वहां पर मौजूद थे, ग्राउंड से रिपोर्टिंग हो रही थी, स्टूडियो से रिपोर्टिंग हो रही थी और सारे दिन एक ही सबसे बड़ी खबर थी और वो थी पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का इनॉग्रेशन, क्योंकि इससे पहले कोई एक्सप्रेसवे कभी बना ही नहीं। इससे पहले हमने एक्सप्रेसवे क्या होता है ये लफ्ज ही शायद पहली बार 2014 के बाद सुना था। इसी तरह से बताने की दरअसल कोशिश की जा रही है। लेकिन जो तस्वीरें, जो वीडियो सामने निकल कर आई, वो जाहिर सी बात है समाजवादी पार्टी के लिए बेहद उत्साहवर्धक हैं। लेकिन ये भी सवाल उठता है कि क्या ये भीड़ वोटों में तब्दील हो पाएगी? जिस तरह से हिंदू मुस्लिम की सियासत बीजेपी लगातार कर रही है, आप ये देखें कि अभी पिछले कुछ दिनों में मुजफ्फरनगर दंगों की बात बार बार की जा रही है, इसको लेकर योगी आदित्यनाथ कई बार ट्वीट करते हुए नजर आए। राम मंदिर की बात की जा रही है, कार सेवकों पर गोली चलाने की बात की जा रही है, कैराना पलायन की बात की जा रही है, जिन्ना की बात की जा रही है। आजमगढ़ की अभी रैली में गए थे गृह मंत्री, वहां पर जिस तरह से आकस्मिक फंड का इस्तेमाल, इमरजेंसी फंड का इस्तेमाल लगभग 40 से छियालीस हजार रुपए खर्च किए गए थे गृह मंत्री की रैली में, वहां पर वो जिन्ना और आजम खान और मुख्तार अंसारी को जैम बताकर उस पर कटाक्ष वो कर रहे थे। मुगलों की बात की जा रही है, तालिबान की बात की जा रही है और एक तरह के झूठे राष्ट्रवाद की चाशनी जो है वो दरअसल परोसी जा रही है। और आगे आने वाले दिनों में ये तमाम चीजों में आपको बढ़ोतरी ही देखने के लिए मिलेगी। ऐसे में क्या अखिलेश यादव जो बीजेपी की जो सियासत है और जो गदा हाथ में लेकर रथ यात्रा जो अखिलेश यादव निकाल रहे हैं, क्या वाकई में अखिलेश यादव लोगों का दिल उससे भी जीत पाते हैं? क्योंकि इससे पहले शायद ही आप आपने, या मैं ये ये दावे के साथ कहती हूँ कि इससे पहले कभी आपने समाजवादियों के हाथ में या फिर अखिलेश यादव के हाथ में या फिर मुलायम सिंह यादव के हाथ में आपने गदा नहीं देखा होगा। तो एक तरह से बीजेपी जो एक नैरेटिव उसने सेट किया है उसमें कहीं ना कहीं पार्टियां भी फंसती हुई नजर आ रही हैं और वो ये उनको ये दिखाने की भी कोशिश कर रही हैं कि सिर्फ जो हिंदू हितैषी पार्टी बीजेपी नहीं है बल्कि वो भी है। ये भी एक तरह का मैसेज देने की कोशिश जो है वो की जा रही है। लेकिन ये ज़रूर है कि कल जिस तरह से जो रैली हुई है या जो यात्रा उनकी हुई है, इससे पहले भी जो यात्राएं वो लगातार निकाल रहे हैं अलग अलग जगहों से, उसमें जिस तरह की भीड़ उमड़ रही है वो वाकई में बीजेपी के लिए चिंता की बात जरूर हो सकती है। और इसीलिए एक और ज़रूरी बात यह है कि ये पार्टी की तरफ से निर्देश जो है वो जारी कर दिया गया है कि तमाम बड़े चेहरे जो हैं, सीएम से लेकर डेप्यूटी सीएम, एमएलसी, एमएलएज, यहां तक कि कुछ एमपीज के बारे में भी कहा जा रहा है कि तमाम लोग जो हैं आने वाले विधानसभा चुनाव में चुनाव लड़ेंगे। ये बीजेपी की तरफ से बाकायदा तौर पर कह दिया गया है। तो इससे भी नर्वसनेस को समझा जा सकता है। और ये भी आप देखें कि लगातार तीन महीने से जो सर्वेस कराए जा रहे हैं खासतौर पर एबीवी के एबीपी सी वोटर सर्वे जो कराया गया था तो उसमें तीन महीने में किस तरह से लगातार लोकप्रियता बीजेपी की कम हुई है, जो सीटें तब मिल रही थी तीन महीने के बाद, उसमें किस तरह से गिरावट आई है, ये भी एक तरह से दिखाता है कि कहीं ना कहीं जो आगे वक्त बढ़ रहा है उसमें लोकप्रियता बढ़ने की जगह घटती हुई नजर आ रही है। और अगर बीजेपी को ये लगता है कि सिर्फ हिंदू मुसलमान करके वो वोट ले सकती है, तो शायद अभी ऐसा मुश्किल लग रहा है, क्योंकि जो ग्राउंड से रिपोर्ट्स आ रही हैं उससे पता चलता है कि महंगाई भी एक बड़ा मुद्दा है, बेरोजगारी भी एक बड़ा मुद्दा है। जो वादे किए गए थे, अब लोग वो सवाल पूछना चाहते हैं कि उन वादों का जनाब आखिर क्या हुआ। आज के कार्यक्रम में बस इतना ही। आपको कार्यक्रम कैसा लगा मुझे जरूर बताइएगा। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, आप मुझे Facebook, Instagram और Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं। नमस्कार, आदाब।